केंद्र ने अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए जारी की गाइडलाइंस। एयरपोर्ट पर 24 दिसंबर से रैंडम सैंपलिंग। नमस्कार, मैं हूँ अलका झा, स्वागत है आपका the Bharat today news पर। चीन समेत अन्य देशों में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच केंद्र सरकार हरकत में आ गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने भारत आने वाले अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी है। जो भी अंतर्राष्ट्रीय यात्री भारत आ रहे हैं, उनके फुली वैकेंसी होना जरूरी है। उन्हें फुल्ली वैक्सीनेट होना जरूरी है। यात्रा में फ्लाइट के दौरान या फिर एयरपोर्ट पर एंट्री और एग्जिट प्वाइंट पर मास्क लगाना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य हो गया है। कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने और इंटरनेशनल फ्लाइट्स के दो प्रतिशत पैसेंजर की रैंडम सैंपलिंग करने का निर्देशन दिया गया है। 24 दिसंबर से यह लागू होगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि यात्रा के दौरान किसी भी मुसाफिर को कोरोना के लक्षण पाए जाने पर उसे स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के तहत आइसोलेट किया जाएगा। ऐसी यात्रा को आइसोलेशन फैसिलिटी सेंटर में ट्रीटमेंट कराना होगा। सरकार के मुताबिक संबंधित एयरलाइंस द्वारा क्रमरहित रूप से कोविड टेस्टिंग के लिए प्रत्येक उड़ान में यात्रियों को चुना जाएगा। बताया जा रहा है कि एक उड़ान में कुल यात्रियों का दो प्रतिशत आगमन पर एयरपोर्ट पर कोविड टेस्टिंग से गुजरना सुनिश्चित रहेगा। एयरलाइन द्वारा ऐसे यात्रियों की पहचान की जाएगी। सैंपल देने के बाद यात्रियों को एयरपोर्ट से जाने दिया जाएगा। पॉजिटिव रिपोर्ट पाने वाले सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाएगा। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय अब हवाई यात्रा से बहत्तर घंटे पहले की गई आरटीपीसीआर जांच की जानकारी भरने से जुड़े एयर सुविधा फॉर्म को फिर से अनिवार्य करने की तैयारी कर रहा है। यह नियम चीन और अन्य देशों से आने वाले यात्रियों पर लागू होगा। फॉर्म में कोरोना जांच रिपोर्ट के साथ फुल वैक्सीनेट सर्टिफिकेट की जानकारी भी करनी होगी। क्या कोरोना वापस आ रहा है? क्या वही दहशत वापस ला रहा है? अगर ऐसा हुआ तो बहुत खतरनाक होगा। इससे पहले सावधानी बरतें, सुरक्षित रहें, खुद को सोशल डिस्टेंसिंग से बरकरार रखें, क्योंकि ज़्यादा संपर्क में आना कोरोना को दावत देना हो सकता है। इसलिए ऐसे ही अपडेटेड न्यूज़ से जुड़े रहें और बने रहें India news health the Bharat today news के साथ।